गुड इवनिंग, जय भीम साथियों। AmbedkarNama Episode नंबर 150, काम की बात लाल की क्लास में आप सबका स्वागत है। आज 26 नवंबर है, संविधान दिवस है। संविधान दिवस की आप सबको बधाई। जैसा कि आप जानते हैं, पिछले आठ नौ आठ नौ Episode में हमने बॉम्बे में जो डॉक्टर अंबेडकर ने धर्म परिवर्तन को लेकर भाषण दिया था, वो कार्यक्रम चला रहे थे। आज उसका समापन अ, अ, ये, ये लेक्चर है। लेकिन बात शुरू करने से पहले एक दो अपील आपसे मैं कर दूं कि व्यक्तिगत रूप से मुझे किसी तरह के आर्थिक सहयोग की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहते हैं कि वाकई कोई सहयोग करना, तो आप इसको सुनें, गंभीरता से सुनें, दोस्तों को सुनाएं, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, यही मेरा मेहनताना होगा। और दूसरी बात यह कि जो मैं बात कह रहा हूँ वह बात कोई कथा नहीं है, सुनी सुनाई बात नहीं है। यह महाराष्ट्र सरकार और भारत सरकार ने डॉक्टर अंबेडकर पर जो किताबें छापी हैं, जो संकलन छापा है, उसी संकलन के आधार पर मैं आपसे बात करता हूँ। तो <clears throat> चलिए आप कंक्लूडिंग Part की ओर बढ़ते हैं कि उस भाषण में डॉक्टर अंबेडकर ने क्या कहा था। तो उन्होंने जो निष्कर्ष निकाला वो कुछ इस तरह से कहते हैं कि मैं अपना निर्णय ले चुका हूँ, मेरा धर्म परिवर्तन निश्चित है और मेरा धर्म परिवर्तन किसी भौतिक लाभ के लिए नहीं है। ऐसा कुछ नहीं है जो कि मैं अछूत रहकर प्राप्त नहीं कर सकता। मेरा धर्म परिवर्तन केवल आध्यात्मिकता पर आधारित है। Hindu धर्म मेरे प्रश्नों पर खड़ा नहीं उतरता। Hindu धर्म का मेरे आत्मसम्मान के संग मेल नहीं बैठता, मेल नहीं होता। परंतु आपके लिए आध्यात्म तथा भौतिक लाभ के लिए धर्म परिवर्तन आवश्यक है। कुछ लोग धर्म परिवर्तन से भौतिक लाभ, लाभ पाने के विचार पर मजाक बनाकर हंसते हैं। मैं ऐसे लोगों को मूर्ख पुकारने में जरा भी नहीं हिचकिचाता हूँ। एक धर्म जो कि उपदेश देता है कि मृत्यु के बाद आत्मा का क्या होगा या क्या नहीं होगा, केवल धनवानों के लिए उपयोगी हो सकता है। वे धनवान संभवतः अपने खाली समय में इस तरह के धर्म के बारे में सोचकर अपना मनोरंजन कर सकते हैं। यह एक सत्य है कि जो अपने जीवन काल की सारी खुशियां प्राप्त कर चुका हो, संभवतः इस तरह के धर्म को वास्तविक धर्म माने जो मुख्य तौर पर उनको परलोक की बात बताता हो, मृत्यु के बाद प्राप्त होने वाली खुशियों के बारे में बताता हो। लेकिन उनको इससे क्या जो धर्म विशेष में रहकर रहते रहते जीवन समाप्त होने पर धूल में मिल गए, जिनको जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ जैसे रोटी और कपड़े को मना किया गया तथा जिनके साथ मानव जैसा व्यवहार भी नहीं किया गया। गरीबी के लिए इन अमीरों और निठल्ले लोगों के वेदांत की क्या उपयोगिता हो सकती है? कोई उपयोगिता नहीं। फिर आगे कहते हैं कि मैं विशेष रूप से आपको बताता हूँ कि धर्म व्यक्ति के लिए है, व्यक्ति धर्म के लिए नहीं है। मानव बनने के लिए अपने आप में परिवर्तन लाइए, संगठित होने के लिए अपने आप में परिवर्तन लाइए, शक्ति पाने के लिए अपने आप में परिवर्तन लाओ, एकता के लिए अपने आप में परिवर्तन लाओ, स्वतंत्रता पाने के लिए अपने आप में परिवर्तन लाओ। इसके साथ साथ घरेलू जीवन को सुख खुशहाल बनाने के लिए भी अपने अंदर परिवर्तन लाओ। फिर आगे कहते हैं कि उस धर्म में आप क्यों रहना चाहते हैं जो आपके साथ मानव की तरह व्यवहार नहीं करता, जो आपको शिक्षा प्राप्ति की आज्ञा नहीं देता, जो आपको मंदिर प्रवेश की इजाज़त नहीं देता, जो आपको पानी पीने से रोकता है, जो आपको नौकरी पाने में बाधा डालता है, उस धर्म में आप क्यों बने रहना चाहते हो जो प्रत्येक स्तर पर आपको अपमानित करता है। एक धर्म जो मानव और मानव के अधिकारों के बीच के, के संबंध को रोकता हो, धर्म न होकर मात्र शक्ति प्रदर्शन है। एक धर्म जो आदमी को आदमी नहीं समझता, एक धर्म न होकर बीमारी है। एक धर्म जो जानवर को छूने की आज्ञा देता है परंतु मानव को छूने से मना करता है, धर्म न होकर एक निंदनीय मजाक है। एक धर्म जो एक वर्ग को शिक्षा से रोकता है, धन संचय करने से मना करता है, शस्त्र धारण करने से रोकता है, एक धर्म न होकर मानव जीवन के साथ उपहास है। एक धर्म जो निरक्षर को निरक्षर बने रहने के लिए और गरीब को गरीब बने रहने के लिए दबाव डालता है, वह धर्म न होकर एक दंड है। ये बड़ी गंभीर बात है डॉक्टर अंबेडकर ने कही।
फिर आगे वो कहते हैं कि मैं यहाँ अपने सर्वोत्तम ज्ञान से विस्तार से धर्म परिवर्तन से उठने वाली सभी संभावित समस्याओं का विश्लेषण मैंने किया है। यह भाषण शायद लंबा हो चुका है, लेकिन मैं फैसला कर चु-, कर चुका था कि इस विषय पर शुरू से विस्तार से कहूँ। यह मेरे लिए आवश्यक था कि विरोधियों द्वारा धर्म परिवर्तन के बारे में सब बिंदुओं का उत्तर दूं। मेरा मत है कि धर्म परिवर्तन की घोषणा के महत्व को समझे बगैर धर्म परिवर्तन नहीं होना चाहिए। और अंततः मैं इस समस्या पर विस्तार से विचार करूंगा ताकि किसी को इस बारे में कोई शंका की गुंजाइश न हो। मैं कह नहीं सकता कि आप लोग मेरे विचारों से कितना सहमत होंगे, लेकिन मुझे आशा है कि आप इस विषय पर गंभीरता से चिंतन करेंगे। मेरा विश्वास है कि भीड़ को प्रसन्न करना, खुश करना तथा लोक, लोकप्रिय बन जाना एक सामान्य मनुष्य के लिए अच्छा है, परंतु एक नेता के लिए नहीं, ऐसा अच्छा नहीं है। मैं मानता हूं कि नेता वह है जो बिना डर या बिना समर्थन, बिना दोषारोपण करते हुए लोगों को उनके अच्छे और बुरे का ज्ञान देता है। इसलिए यह मेरा कर्तव्य है कि मैं आपको बताऊं कि आपके लिए क्या अच्छा है और आपके लिए क्या अच्छा नहीं है। मुझे अपना कर्तव्य निभाना है और अब मैंने इसे निभा दिया है। अब आप फैसला करें और अपने उत्तरदायित्व को निभाएं। मैंने फिर आगे व्याख्या करते हैं कि मैंने धर्म परिवर्तन की समस्या को दो भागों में, दो भागों में विभाजित किया है। या तो Hindu धर्म छोड़ें या इसमें बने रहें, यह इस समस्या का पहला भाग है। अगर Hindu धर्म सदैव के लिए प्रत्याग, त्याग करते हैं और कौन सा दूसरा धर्म अपनाना चाहिए या कोई नया धर्म अपनाना चाहिए, यह समस्या का दूसरा भाग है। आज मुझे समस्या के पहले भाग पर फैसला लेना है। जब तक हम पहले भाग पर फैसला न कर लें, दूसरे के बारे में चर्चा करना मुश्किल है, व्यर्थ है। हमें पहले, पहले बिंदु पर फैसला लेना आवश्यक है। मेरे लिए फैसले, मेरे, मेरे लिए फैसले के लिए दूसरा मौका देना संभव नहीं होगा। ये बड़ा विस्तार से ये बात कह रहे हैं। आप इस सभा में क्या निर्णय लेते हैं, इसके अनुसार मुझे भविष्य की रूपरेखा तैयार करनी होगी। डॉक्टर अंबेडकर कह रहे हैं, अगर आप धर्म परिवर्तन के विरुद्ध फैसला लेते हैं तो यह अध्याय हमेशा के लिए, हमेशा के लिए समाप्त हो, समाप्त हो जाएगा।
तब मुझे स्वयं के लिए क्या करना है वो मैं स्वयं करूंगा, कि मुझे क्या करना है व्यक्तिगत रूप से वो मैं करूंगा। अगर आप धर्म परिवर्तन के पक्ष में फैसला लेते हैं तो आपको मुझे वादा देना होगा कि भारी मात्रा में संगठित हों तब धर्म परिवर्तन करें। अगर फैसला धर्म परिवर्तन के पक्ष में लेना है और लोग व्यक्तिगत तौर पर किसी धर्म को पसंद करते हैं और व्यक्तिगत या परिवार के साथ उस धर्म को अपनाते हैं, तो मैं आपके धर्म परिवर्तन में किसी तरह का हस्तक्षेप नहीं करूंगा। मैं आशा करता हूं कि आप सब मुझसे जुड़ें। जो कोई धर्म आप स्वीकार करते हैं, मैं पूरी तरह से उस धर्म के लोगों की अच्छाई के लिए प्रयास तथा सेवा करने के लिए तैयार हूं। भावनाओं में बहकर मेरा अनुसरण न करें, क्योंकि मैंने ऐसा कहा है, ये बात मानना जरूरी नहीं है। आप इसकी स्वीकृति तभी दें जब आप इसमें इससे आश्वस्त हों, आप इससे पूरा आश्वस्त हो जाए तब आप स्वीकृति दें। मुझे बिल्कुल भी अफसोस नहीं होगा अगर आप मुझसे जुड़ने का फैसला नहीं करते हैं, बल्कि मुझे कर्तव्यों के दायित्वों से मुक्ति मिले, मुक्ति मिलेगी, राहत मिलेगी। और आपको स्मरण, यह बात स्मरण रहे, यह एक गंभीर स्थिति और अवसर है। आपका आज का फैसला आने वाली पीढ़ियों के लिए सुनहरा भविष्य होगा। अगर आप स्वतंत्र होने का फैसला करते हैं तो आगे की पीढ़ियों का भविष्य पूर्णतः स्वतंत्र होगा। अगर आप दास बने रहने का फैसला लेते हैं तो आपकी पीढ़ियों का भविष्य, आपकी पीढ़ियों का भविष्य दास की तरह ही रहेगा। तो अंत में आ, कहते हैं, उन्होंने बुद्ध का पूरा स्मरण किया और कहा कि यह विचार करते हुए कि इस अवसर पे मैं आपको क्या संदेश दूं, मुझे भगवान बुद्ध का वह संदेश जो उन्होंने अपने भिक्षु संघ को अपने परिनिर्वाण से ठीक पहले दिया था, उसका स्मरण हो रहा है। और यह संदेश महापरिनिर्वाण सूत्र में उद्धृत किया गया है। फिर कहानी कहते हैं, बुद्ध और आनंद की कहानी कहते हैं डॉक्टर अंबेडकर, और कहते हैं कि एक बार भगवान बीमारी से स्वास्थ्य लाभ के बाद पेड़ के नीचे आराम कर रहे थे।
उनका शिष्य पूजनीय आनंद भगवान बुद्ध के पास गया और उनका अभिवादन कर उनके पास बैठ गया और कहा कि मैंने भगवान को बीमारी में, मैंने भगवान को बीमारी में और प्रसन्नता में देख लिया है, परंतु भगवान की वर्तमान बीमारी से मेरा शरीर शीशे की भांति भारी हो गया है। मेरे मस्तिष्क में शांति नहीं है, मैं धम्म पर ध्यान नहीं लगा पा रहा हूँ, लेकिन मुझे सांत्वना तथा संतुष्टि की अनुभूति हो रही है कि संघ को संदेश दिए बिना भगवान परिनिर्वाण नहीं पा पा सकेंगे और न ही पाएंगे। तो इस पर तथागत बुद्ध ने उत्तर दिया कि प्रिय आनंद, संघ मुझसे क्या आशा करता है? आनंद, मैंने बिना कुछ छिपाए दिल खोलकर धम्म का उपदेश दिया है। तथागत ने कुछ भी छिपाकर नहीं रखा जैसे दूसरे कुछ शिक्षक छुपाकर रखते हैं। प्रिय आनंद, तथागत भिक्षु संघ को और क्या बता सकता है? आनंद, सूर्य के समान प्रज्वलित हो जाओ। जिस तरह धरती प्रकाश के लिए सूर्य पर निर्भर रहती है, दूसरे पर आश्रित न रहो। स्वयं पर विश्वास करो, दूसरों पर निर्भर न रहो। सत्यवादी बनो, सदैव सत्य की शरण लो और किसी के आगे आत्मसमर्पण न करो। यह पूरी कहानी सुनाकर फिर डॉक्टर अंबेडकर कंक्लूड करते हैं कि मुझे भी बुद्ध के शब्दों को धारण करना है। स्वयं का मार्गदर्शक बनो, अपने स्वयं के तर्क की, अपने आप को तर्क की शरण में लो, दूसरे के उपदेश को न सुनो और दूसरे के सामने भी न झुको। सत्यवादी बनो, सत्य की शरण लो, कभी भी किसी के सामने आत्मसमर्पण न करो। अगर आप फिर अपने लोगों से कहते हैं कि अगर आप इस अवसर पर भगवान बुद्ध के इन संदेशों को स्मरण करते हैं तो मुझे विश्वास है आपका फैसला कभी गलत नहीं होगा। तो ये था पूरा करीब तीस पेज से ज़्यादा का लेक्चर है और पूरा जब लेक्चर आप पढ़ना चाहते हैं तो इसमें आप अंग्रेज़ी वाले जो खंड है सत्रह, उसके Part तीन और पेज नंबर 113 से एक है और हिंदी वाले में वॉल्यूम सैंतीस, पेज नंबर 107 से 138 तक आप ये देख सकते हैं। Dadar में दिया गया भाषण है, पूरे तीस तीस पेज से ज़्यादा का भाषण है।
तो साथियों, आज संविधान दिवस है। अगला Episode संविधान सभा के सामने 25 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को डॉक्टर अंबेडकर ने क्या क्या कहा था, उसके कुछ बिंदुओं को लेकर मैं आपके सामने आऊँगा। लेकिन चलते चलते मैं आपको स्मरण दिला दूं कि मैं किसी तरह की कोई मदद की, आर्थिक मदद की अपील आपसे नहीं कर रहा हूं और मुझे अच्छा लगेगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास इस Video को पहुंचाएं, शेयर करें, लाइक करें, कमेंट करें और बेल दबाएं, इसको सब्सक्राइब करें, बेल दबाएं, जिससे कि AmbedkarNama एक मुहिम है, वो घर घर तक ऑथेंटिक ओरिजिनल विचार बाबा साहेब डॉक्टर अंबेडकर के ओरिजिनल विचार पहुंच सके। शुक्रिया साथियों, जय भीम। अगले Episode में फिर मुलाकात हो।